तो चलिए, अब एक question solve करते हैं इस question में हमें ये given relation prove करना है तो चलिए, अब हम इसे solve करते हैं 2 10 inverse 1 by 2 को हम इस परकार भी लिख सकते हैं जिसे आगे solve करने पर हमें यह मिलता है and जब हम इसे further simplify करेंगे then we get 10 inverse 4 by 3 यानि की हमें 2 10 inverse 1 by 2 की value 10 inverse 4 by 3 के equal मिली है अब यदि हम इस question के LHS को देखें तो वह कुछ इस तरह का है जिसमें हम 2 10 inverse 1 by 2 की value 10 inverse 4 by 3 put करेंगे जिससे की हमें कुछ इस तरह की terms मिलेंगी अब हम यदि इसे check करें तो 4 by 3 and 1 by 7 का product हमें 4 upon 21 के equal मिलता है and which is less than 1 यानि हमें यह formula apply करना है where we can see that x into y is less than 1 now इस formula में x की जगे 4 by 3 and y की जगे 1 by 7 put करने पर हमें LHS की value यह मिलती है जिससे further simplify करने पर हमें यह मिलता है and अब इसे हम आसानी से solve कर सकते हैं जिससे हमें इसकी value 10 inverse 31 upon 17 के equal मिल जाती है and यही हमारा RHS है तो इस तरह हमने इस question को prove कर दिया है